नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरे पास एक कमेंट आया हुआ था संतोष काले जी का। उन्होंने लिखा है कि मेरे पिताजी कबूतर नहीं पालने देते, इस पर एक वीडियो बनाओ। तो संतोष जी को बताना चाहूँगा, सबसे पहली बात तो ये है संतोष जी, अगर आप छोटे हैं, ये आपके लिए नहीं, उन सभी भाइयों के लिए हैं जो अभी छोटे हैं, जो अभी ट्वेल्थ पास नहीं हुए हैं, अभी उनकी पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई है। ये संतोष जी आपके लिए ही नहीं, जितने भी भाई आपकी उम्र के होंगे या जो भी मेरे छोटे भाई होंगे, ये वीडियो उनके लिए है जो अभी पढ़ाई कर रहे हैं। तो अक्सर होता क्या है, जब बच्चे पढ़ाई कर रहे होते हैं उस समय उन्हें शौक़ लग जाता है कबूतरबाजी। तो कबूतरबाजी का जो शौक़ है वो बहुत बड़ा शौक़ है और इसके अंदर बहुत समय देना पड़ता है। अगर आप अपना समय यहाँ देंगे तो पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। इस शौक़ के अंदर समय लगता है आपका, आपके पास जगह होनी चाहिए कबूतर रखने के लिए, उनको अच्छा दाना पानी देना पड़ता है जिससे कि आपके कबूतर स्वस्थ रहें। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो अभी जो भी मेरे भाई पढ़ाई कर रहे हैं, सबसे पहले उन्हें यही कहना चाहूँगा कि आप अपनी पढ़ाई पूरी करिए, अच्छे से बारहवीं पास करिए, उसके बाद कॉलेज में जाइए, वहाँ पर अपनी पढ़ाई आगे करिए, अच्छे से साक्षर हो जाएं, पढ़ लिख लें, उसके बाद हम इस कबूतरबाजी के शौक़ को कर सकते हैं, जिससे कि ये होगा कि हमारी पढ़ाई भी डिस्टर्ब ना हो और हमारा शौक़ भी चलता रहे। अब आते हैं कबूतरबाजी के शौक़ पर। कबूतरबाजी का शौक़ मेरी नज़र में सबसे अच्छा शौक़ है। इस शौक़ के अंदर हर एक शौक़ की तरह अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं। तो ये तो हमारा विवेक होता है, ये हमें डिसाइड करना होता है कि हमें किन लोगों से साठ-गांठ रखनी है और किन लोगों से दूरी बना के रखनी है। जिन लोगों ने कबूतर छत पे रखे हुए हैं वो अच्छे लोगों से जुड़ें, अच्छे खिलाड़ियों से सीखें, अच्छे खिलाड़ियों के शागिर्द बने। मगर ये काम हमें तब करना है जब हमारी पढ़ाई पूरी हो जाए। तो संतोष काले जी, अगर आप अपनी पढ़ाई अभी कर रहे हैं तो सबसे पहले पढ़ाई पर अपना फोकस करें, पूरी अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लें, उसके बाद कबूतरबाजी के शौक़ को करें। कबूतरबाजी का शौक़ बाकी सब शौक़ों से बहुत बेहतरीन है, ये आपको बुरी चीज़ों से बच, बचा देगा।
जब आप किसी जानवर को अपने घर पे रखोगे तो आपको उसे समय देना पड़ेगा तो थोड़ी जिम्मेवारी आपके ऊपर आएगी, क्योंकि आप उन्हें भूखा नहीं रख सकते। आपको दो टाइम सुबह और शाम उनको दाना पानी देना पड़ेगा। उनको, उनकी अच्छे से केयर करनी पड़ेगी, उन्हें छत पर जगह देनी पड़ेगी। इस चीज़ से आप जो आपका खाली समय है, उस समय में आप कबूतरबाजी करेंगे तो आप बुरी संगति से भी बच जाएँगे, बुरे लोगों में भी नहीं बैठना पड़ेगा आपको। और जो भाई अभी पढ़ाई कर रहे हैं, अगर वो ज़िद करते हैं अपने माता पिता से पढ़ाई करते करते कि हमें कबूतर रखने हैं तो मैं उनसे कहूँगा कि उनसे ज़िद ना करें अपने माता पिता से, पढ़ाई पूरी करें। और अगर आप कुछ मुकाम पालेंगे तो कबूतर तो आते जाते रहते हैं, फिर आपको कोई खुद भी नहीं रोकेगा कि आप कबूतर पालें या ना पालें। तो सबसे पहले अपने पैरों पे अच्छे से खड़े हो जाइए, फिर आपको जो शौक करना है वो करिए। तो संतोष काले जी, आप तक ये जानकारी पहुँच पाई होगी। जो मैं कहना चाहता हूँ, आशा करता हूँ आप समझ पाए होंगे। और जो भी मेरे छोटे भाई मेरी वीडियो देखना पसंद करते हैं और मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं, उन सभी से यही दरख्वास्त है कि पहले अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान दें, उसके बाद कबूतरबाजी को अच्छे से करें, बुरी संगति से दूर रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।